नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका gardening ABCD में। आज का ये वीडियो होने वाला है tulsi plant के बारे में कि कैसे हम तो अपने tulsi ko ghana और हरा भरा कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो जो है पार्ट टू है, इसका पार्ट वन ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है। इस वीडियो में देंगे हम आपको आगे की जानकारी कि आपको आगे क्या करना है, पर अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें, वरना जरूरी जानकारी है वो आपसे मिस हो जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सामने जो ये आप हमारा tulsi का प्लांट देख रहे हैं, इसको हमने कवर करके रखा है। कवर करके क्यों रखा है, इसका क्या रीज़न है और इसका बेनिफिट क्या है, इसका वीडियो हमने अपने चैनल पर डाला हुआ है, उसको आप देख सकते हैं। उसका हम थंबनेल लगा देते हैं और कवर को हटाकर हम आपको उस वीडियो का रिजल्ट भी दिखाएंगे कि उस वीडियो में जो स्टेप्स बताए थे उसको फॉलो करने से हमें क्या रिजल्ट मिला। दोस्तों उस वीडियो का हम अपडेट दिखा रहे हैं आपको, कवर हटा दिया गया है। अब आप उस वीडियो का रिजल्ट देख सकते हैं कि उसको करने से स्टेप को क्या फ़ायदा हमको मिला है। ये देखिए, जनवरी के इस सर्दी भरे मौसम के अंदर भी हमारी tulsi देखिए बिल्कुल घनी और हरी भरी बनी हुई है। ये आपको जो रेड कलर देख रहे हैं ये श्यामा tulsi है, इसकी वजह से आपको थोड़ा पर्पल कलर की दिख रही है। साथ में देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है, नई नई पत्तियां निकल कर आ रही हैं, नया फुटाव हो चुका है इसमें। ये सब उसी जो हमने पहले वीडियो डाला था चैनल पर, उसी वीडियो के अंदर जो स्टेप बताए थे उसी का ये रिजल्ट है कि जिसकी वजह से हमारी tulsi ऐसी बनी हुई है। अन्यथा जो जनवरी में सर्दी में जो पड़ती है कड़ाके की उत्तरी भारत में, उसके अंदर ज़्यादातर tulsi के पौधे हैं लोगों के ख़राब हो जाते हैं। तो दोस्तों ये उस चैनल पे आप जाके वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और अब हम इसमें आगे देखेंगे कि अब हमें आगे आने वाले समय के लिए अपनी tulsi को किस तरह से तैयार करना है, कैसे उसको हमें घना और हरा भरा बना के रखना है। तो उसकी तैयारी हमें अब करनी है। जनवरी के लगभग अब ये एंड सीज़न होने वाला है। तो अब हम इसको देखिए क्या करेंगे, इन सबसे ऊपर की जो टॉप की जो सॉइल है इसकी, उसको हमको टूल या खुरपे की मदद से हल्का हल्का लूज़ कर लेना है और लगभग एक से डेढ़ इंच के आसपास हम इसको टॉप सॉइल को रिमूव कर लेना है, निकाल के हम इसको किसी में रख लेंगे। उसके बाद जो है हम इसकी जो पॉट के चारों तरफ की जो मिट्टी है किनारे किनारे से, बीच के पोर्शन को नहीं, किनारे किनारे की जो मिट्टी है हम उस पोर्शन में से इसको थोड़ा थोड़ा फर्दर लूज करके एक दो इंच तक और डीप में जाके उसकी थोड़ी सी मिट्टी को और निकालेंगे। उसका फ़ायदा ये होगा कि हम एक तो इसकी जो मिट्टी है उसकी काफ़ी टाइम से गुड़ाई नहीं हुई थी, लगभग अक्टूबर नवंबर के बाद से, क्योंकि हमने इसमें कोई खाद नहीं दिया था, उससे पहले का ही दिया। लिक्विड fertilizer ज़रूर हमने एक दो बार दिया था। तो उसके एक तो ये इसको हम गुड़ाई करेंगे तो उसका फ़ायदा ये होगा, एक तो इसकी मिट्टी सॉइल है जो वो लूज़ हो जाएगी और इसमें एरेशन अच्छा हो जाएगा और सॉफ्ट इसकी जो सॉइल है सॉफ्ट हो जाएगी, जिसकी वजह से जो इसकी जो नई रूट्स होंगी वो डेवलप करेंगी। वाइट जो रूट्स हैं, जो फीटर रूट्स होती हैं, और वो जो हम इसमें आगे fertilizer इसको देंगे तो जो फीडर रूट्स हैं वो ग्रोथ करेंगी और वो फीड लेंगी और उसके बाद ये जो है पौधे पर ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। तो धीरे धीरे हाथों से, क्योंकि हमारा tulsi का पौधा ये थोड़ा पुराना है तो इसकी जड़ चारों तरफ फैली हुई है, मिट्टी को इसने बहुत बुरी तरीके से जकड़ा हुआ है। तो धीरे धीरे लूज़ कर रहे हैं, थोड़ी बहुत जड़ें अगर टूटती भी हैं तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, टूट सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो किनारे से फिर भी हमको हल्के हाथों से पॉट के चारों तरफ से किनारे किनारे से हल्के हाथ से लूज़ कर करके धीरे धीरे मिट्टी को दो तीन इंच तक डीप कर लेना है। तो ठीक है दोस्तों, जब तक हम इसको थोड़ा आगे और डीप करते हैं। तो दोस्तों देखिए, अब हमने ये मिट्टी को यहाँ से पूरा निकाल लिया है। साइड की जो पॉट की मिट्टी है उसको हमने दो इंच तक निकाल लिया है। बीच की सॉइल को थोड़ा सा हमने बस एक दो इंच डिग किया था, बाकी छोड़ दिया है। इसी तरीके से आपके पास जितने भी tulsi के प्लांट हों उन्हीं सब प्लांटों में आप सेम चीज़ें अपना सकते हैं। ऊपर की एक दो इंच की टॉप सॉइल निकालें और उसके बाद किनारे की फर्दर एक दो इंच की जो टॉप सॉइल है पॉट के किनारे किनारे उसको एक दो इंच तक और फर्दर निकाल सकते हैं आप। और इसको निकालने के बाद आपको करना क्या है, निकालने के बाद आपको इसको इसी तरीके से दो दिन तक के लिए धूप में छोड़ देना है। दोस्तों अब आपको दो दिन तक इसमें पॉट में पानी नहीं देना है। जैसे आपको मिट्टी और ये रूट्स प्लांट्स की दिखाई दे रही हैं, इसी तरीके से आपको छोड़ के रखना है और सनलाइट में इनको रख देना है। इसमें आपको दो दिन तक पानी नहीं देना है और इस प्रोसेस को करने से पहले भी आपको एक दिन पहले पानी नहीं देना है। इससे फ़ायदा ये होगा, जो इसकी मिट्टी है अंदर की, पॉट के अंदर वाला हिस्से की, और जो रूट्स हैं इसमें सनलाइट जाएगी तो इससे जो फंगस की जो दिक्कत होती है वो सन से नेचुरली ख़त्म हो जाएगी, उस दिक्कत भी ख़त्म हो जाएगी। तो अब हम मिलते हैं इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। तो दोस्तों स्वागत है आपका वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। हमने मिट्टी जो इसकी थी tulsi के प्लांट की, हमने खोद के और निकाल के इस पॉट को ऐसे हमने सूखने के लिए छोड़ दिया था। हालांकि इसमें थोड़ा टाइम हो गया क्योंकि बीच में आप जानते हैं दिल्ली एनसीआर में बारिश हुई थी, तो उसके कारण जो इसकी मिट्टी थी गीली हो गई थी। उसके अलावा हमको फिर दो दिन और एक्स्ट्रा इसकी मिट्टी सुखानी पड़ी बारिश में भीगने के कारण। तो आज हम उसका बाद का प्रोसेस करेंगे कि इसमें हमें आगे क्या करना है। तो बारिश के कारण जो इसकी मिट्टी थी वो देखिए सूख के, क्योंकि हमने सुखाई है उसके बाद, तो ये अब ठोस हो गई है। तो अब हम इसको थोड़ा सा किसी टूल की मदद से, खुरपे की मदद से लूज़ वापस से कर लेते हैं।
और देखिए ये अच्छी तरह से अब ये सूख चुकी है। इसको हम थोड़ा थोड़ा मिट्टी को चारों तरफ से लूज़ कर लेंगे, नीचे वाली मिट्टी पॉट की साइड की और थोड़ी से ऊपरी भाग को भी हल्का हल्का हम लूज़ कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें गहरी गुड़ाई नहीं करनी है। अब हमको सिर्फ मिट्टी को लूज़ करना है जो बारिश की वजह से और सूखने की वजह से टाइट हो गई थी। इसके बाद हम इसमें देंगे fertilizer. अब fertilizer में क्या देंगे दोस्तों, देखिए ये हमारे पास ये है गा, गाय के गोबर की खाद है, ये दो साल पुरानी है और अच्छी तरीके से डिकम्पोज है। इसमें बिल्कुल भी आ, मतलब स्मेल नहीं है आपकी और ना ही ऐसी कच्ची है बिल्कुल भी। दो साल इस खाद को हो चुके हैं और ये पुरानी खाद है। तो आपको अगर काउडंग कंपोस्ट देते हैं तो आपको पुरानी होनी चाहिए, इस बात का अवश्य ध्यान रखें। इसके अलावा आप वर्मी कंपोस्ट है, आप वर्मी कंपोस्ट भी दे सकते हैं, पत्तियों की खाद है आप वो भी दे सकते हैं, किचन वेस्ट कंपोस्ट है वो भी दे सकते हैं। जो भी खाद आप दे रहे हैं बस उसमें ध्यान आपको ये रखना है कि वो अच्छी तरीके से डिकम्पोज हो चुकी हो। तो ये देखिए हम इसमें जैसे कि हमारे 12 इंच का ये पॉट है तो 12 इंच के पॉट में हम कम से कम 4 से 5 मुट्ठी के आसपास इसमें अच्छी तरीके से काउडंग कंपोस्ट है, जो गाय के गोबर की खाद है, इसको अच्छे से किनारे किनारे पे जो हमने गड्ढा करा था मिट्टी को निकाल कर उसमें इसको अच्छे तरीके से भर देंगे। भरने के बाद इसको बहुत ही हल्के हल्के हाथ से दबाना है, बहुत ज़्यादा टाइट प्रेस नहीं करना है। और आपको याद होगा हमने इसमें से मिट्टी निकाली थी खोदा खोदने के बाद, तो उस मिट्टी को अब हमको क्या करना है, वापस से इसमें ऊपर ऊपर इस खाद को डालने के बाद फिल कर देना है। जो इसमें से मिट्टी निकाली थी पॉट में से, उसी मिट्टी को हम वापस से ऊपर डालेंगे और उस खाद को अच्छे तरीके से ढक देंगे। तो इस तरीके से हम इस खाद को प्रॉपर ढक देंगे और उसमें ऊपर आपको इतना स्पेस छोड़ना है, ऐसा नहीं है कि आपको मिट्टी वो बिल्कुल ऊपर तक लेके आनी है। ऊपर इतना स्पेस कम से कम एक इंच के आसपास, एक से डेढ़ इंच के आसपास पॉट में स्पेस छोड़ना है आपको पानी देने के लिए। ना ही आपको बहुत ज़्यादा स्पेस छोड़ना चाहिए पॉट में, ना ही बहुत ज़्यादा कम छोड़ना चाहिए। पॉट जिस हिसाब से आपका जितना बड़ा है, जितना पानी की उसकी कैपेसिटी होती है, लगभग आपको उतना ही स्पेस सिर्फ उसमें छोड़ना चाहिए। छोटा पॉट है तो उसमें छोटी कैपेसिटी के हिसाब से उसका स्पेस छोड़ना चाहिए ऊपर, बड़ा पॉट है तो थोड़ा हल्का सा ज़्यादा छोड़ना चाहिए। तो देखिए अब इस तरह से हमने जो मिट्टी है इसके ऊपर ढक दी है, अपने fertilizer के ऊपर अच्छी तरीके से इसको फैला दिया है। तो इसी तरीके से आप भी कर सकते हैं। दूसरे पॉट था जो हमारा, उसके अंदर भी हम ये कंपोस्ट डाल के इसको दबा देते हैं किनारे किनारे में और मिट्टी डालकर इसको भी ढक देंगे। तो दोस्तों ऐसा करने से फ़ायदा होगा, अब जैसे जनवरी एंड हो रही है तो अब जन इसके बाद जो फरवरी है इसमें सब में फुटाव आएगा और फुटाव आने के बाद इसमें जो हम fertilizer दे रहे हैं इसकी वजह से भी इसमें बहुत तेज़ी से इसमें ग्रोथ देखने को मिलेगी। इससे आगे चल के आपका जो पौधा है tulsi का बिल्कुल हरा और बिल्कुल घना और हरा भरा हो जाएगा, पत्तियां आएंगी इसमें और आपका पौधा एकदम बिल्कुल बुशी हो जाएगा, आपका बिल्कुल हरा भरा दिखेगा आपको ये पौधा।
तो इस वक्त ये बिल्कुल सही समय है, आप इसको ये प्रोसेस को अपना सकते हैं। और इसमें देखिए अच्छी तरह से मिट्टी डाल के बहुत हल्के हाथों से प्रेस कर देनी है किनारे किनारे से, बहुत ज़्यादा टाइट प्रेस नहीं करनी है। और जो पॉट में से मिट्टी निकालते वही वापस डाल के हम ढक रहे हैं। तो स्पेस आपको उतना ही छोड़ना है जितना पॉट की पानी के लिए आवश्यक है। अब fertilizer देने के बाद सबसे ज़रूरी काम होता है पानी देना। पानी ज़रूर देना है। अब देखिए हम इसमें जैसे ये बारह इंच का लगभग पॉट है तो बारह इंच के पॉट में लगभग हम डेढ़ लीटर पानी दे सकते हैं। ये एक लीटर का हमारे पास ये डिब्बा देख रहे हैं, हम एक लीटर पानी इसमें एक बार में दे देंगे। और देखिए एक लीटर पानी हमने इसमें देखने के बाद दूसरे में भी एक लीटर पानी देंगे। और पानी को जो देना है आपको एक साथ से नहीं देना है, थोड़ा किसी या धीरे धीरे अपना हाथ लगा के इस तरह से देना है, या आपके पास शावरिंग कैन है तो उसकी मदद से भी दे सकते हैं, वाटरिंग कैन की मदद से, जिससे मिट्टी पर एक तरफ से ही प्रेशर ना लगे कि वो मिट्टी एक साइड से वो ख़राब हो जाती है, हट जाती है। इसी तरीके से दूसरे प्लांट में भी हम एक लीटर पानी दे देंगे। और पॉट की मिट्टी दोस्तों आपकी ऐसी होनी चाहिए कि पानी उसमें बिल्कुल भी खड़ा ना रहे, पानी को जल्दी से सोख कर ले मिट्टी। अभी हम आपको दिखाएंगे कि इसका पानी कितना जल्दी सोख हो जाएगा। पानी देने में आपको एक और चीज़ का यहाँ पे ध्यान रखना है, पानी कभी भी आपको बहुत ज़्यादा नहीं देना है। ज़्यादा से मतलब यहाँ ऐस ये है कि आपका जो पानी है पॉट के नीचे से बाहर नहीं निकलना चाहिए, पर ऐसा भी नहीं है कि पानी उसके अंदर भरा रहे। अगर नीचे से नहीं निकल रहा है, उसके अंदर भरा हुआ है, तो वो भी एक दिक्कत की चीज़ है, उससे आपकी जो है रूट्स ख़राब हो जाएंगी। तो नीचे से होल है वो भी आपका ओपन रहना चाहिए कि अगर आप बाई चांस गलती से कभी आपका ज़्यादा पानी हो गया तो वो नीचे से निकलना चाहिए, पर आपको ध्यान रखना चाहिए कि पानी आपको फिर भी ज़्यादा नहीं देना है। कहने का मतलब यह है कि पानी बस उतना देना है जितने पॉट में रिक्वायरमेंट है, जितने में पॉट की जो मिट्टी है बस वो गीली हो जाए। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको अपने tulsi के पौधे को हरा और घना और हरा भरा बना सकते हैं अगर आप ये सारे स्टेप्स को अपनाएंगे। तो दोस्तों ये देखिए हमने जो अभी इसमें पानी दिया था वो सोख कर गया था और हमने इसमें और पानी थोड़ा-थोड़ा फर्दर ऐड कर दिया है। तो पानी ऐड करने के बाद जो हमने इसमें देखिए fertilizer जो भी हमने दिया है और अब हमने इसमें पानी दिया है, तो इसकी वजह से अब जो इसकी रूट्स होंगी जब इसका इंटेक करेंगी तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी इसमें। तो इसका सब, सब प्रोसेस को करने के बाद आप अपने प्लांट को थोड़ा सा शॉवर भी करा दें। शॉवर कराने के बहुत सारे बेनिफिट हैं। एक तो आपके प्लांट जो है उसमें उससे जमी हुई मिट्टी और धूल है वो सब साफ़ हो जाती है, कीड़े मकोड़े हट जाते हैं, आपकी tulsi देखने में बिल्कुल स्वच्छ साफ सुंदरी लगती है। तो साफ़ होने के बाद क्या है, वो अपना प्रकाश संश्लेषण की वजह से जो है प्लांट्स हैं खाना अपना बनाते हैं, प्रोसेस करते हैं, देखने में तो सुंदर लगते ही हैं साफ़ होने के बाद जब भी हाँ प्लांट की जो लीव्स हैं वो साफ़ हो जाती हैं। तो यही सारे स्टेप आप अपनाइए दोस्तों, तो आपकी tulsi भी बहुत जल्दी घनी और हरी भरी हो जाएगी।
ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है, अवश्य होगी। तो दोस्तों, इस वीडियो का पार्ट वन जो है चैनल पर अवेलेबल है, अगर वो आपने नहीं देखा है तो उसको जाके अवश्य देख लीजिएगा। उसमें अंदर जो स्टेप्स बताए हैं उनको फॉलो कीजिएगा। और इस वीडियो में आपको अगर पसंद आई हो तो ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसी तरह हम आपके लिए gardening से रिलेटेड और भी नई नई वीडियो लाते रहेंगे। और अगर आप हमसे कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। देखते रहें gardening ABCD. धन्यवाद।